लोग सभा के स्पीकर आदर्डे स्री ओम बिरला जी राज सभा के उपसभापती श्री हरिवांच जी मानिय सांसदगर्ण सभी वरिष्ट जन प्रतिनिदी विशिष्ट अतिधी अन्य सभी महानुभाव और मेरे प्यारे देश वास्यों हर देश की विकास यात्रा में कुछ पल ऐसे आते हैं जो हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं कुछ तारीखें समय के ललाट पर इतिहास का अमीट हस्ताक्षर बन जाती है आज 28 मैं 2023 का ये दीन ऐसा ही शुब अवसर है देश आजहादी के 75 बर्ष होने पर अम्रित महोत्सों बना रहा है इस अम्रित महोत्सों में भारत के लोगों ने अपने लोकतंत्र को सौंसत के इस नए भवन का उपहार दिया है आज सुब्य ही सौंसत भवन परिशर में सर्वपंथ प्रार्षना हुई है मैं सभी देश वासियों को भारतिय लोकतंत्र के इस स्वनिम ठ्षन की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों यह सिर्फ एक भवन नहीं है 140 करोड भारत वासियों की आकांशाओं और सपनों का प्रतिविंब है यह विश्व को भारत के द्रड़ संकल्प का संदेश देता हमारे लोकतंत्र का मंदीर है यह नए संसद्ववन योजना को यथार्थ से नीती को निर्मान से इच्छा शक्ति को प्रिया शक्ति से शंकल्प को सिद्धी से जोड़ने वाली एहम कड़ी साबित होगा यह नया भवन हमारे स्वातंत्रता सेनानियों के सपनों को साकार करने का माध्यम बनेगा यह नया भवन आत्म निर्वर भारत के सुर्यों दैका साक्षी बनेगा यह नया भवन विच्षिज भारत के संकल्पों की सिद्धी होते हुए देखेगा यह नया भवन नूतन और पुरातन के सह अस्तित्व का भी आदर्श है साध्यों नए रास्तों पर चल कर ही नए प्रतिमान गड़े जाते है आज नया भारत नए लक्ष तै कर रहा है नए रास्ते गड़ रहा है नया जोश है नया उमंग है नया सफर है नई सोच है दिशा नहीं है द्रश्टी नहीं है संकल्प नया है विश्वास नया है और आज आज फिर एक बार पूरा विश्वा भारत को भारत के संकल्प की दढ़ता को भारत वास्यों की प्रकरता को भारतिय जनशक्ति की जीजी विशा को आदर और उम्मीद के भाव से देख रहा है कि जब भारत आगे बढ़ता है तो विश्वा आगे बढ़ता है संसत का ये नया भवन भारत के विकास से विश्व के विकास का भी आहवान करेगा साथियों आज इस अइतिहासिक अउसर पर कुछ देर पहले संसत की इस नई इमारत में पवित्र सेंगोल की भी स्थापना हुई है महांच चोल साहराज्य में सेंगोल को कर्तव्य पत्का सेवा पत्का राष्ट्र पत्का प्रतीक माना जाता था राजा जी और आदिनम के संतों के मार दर्शन में यही सेंगोल कि सत्ता के हस्तान तरण का पतिक बना था तमिल नाडू से विशेश तोर पर आए हुए आदिनम के संत आज सुबह संसद भवन में हमें आशिरवाद देने उपस्तित हुए थे मैं उन्हें पुना स्रद्धापुरवक नमन करता हूँ उनके ही मार दर्शन में लोग सभा में यह पवित्र सेंगोल स्थापित हुआ है पिछले दिनों मिडिया में इसके इतिहास से जुड़ी बहुत सारी जानकारी उजागर हुई है मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहता हूँ लेकिन मैं मानता हूँ यह हमारा सोभाग्य है कि इस पवित्र सेंगोल को हम उसकी गरिमा लोटा सके है उसकी मान मर्यादा लोटा सके है जब भी इस संसद्धवन में कारवाई शुरू होगी इस एंगोल हम सभी को प्रेणा देता रहेगा साथियों भारत एक लोगतंत्री ग्रास्त्र ही नहीं बलकि लोगतंत्र की जननी भी है मदर अब डेमोक्रेसी भी है भारत आच वैश्वीक लोगतंत्र का भी बहुत बड़ा आधार है लोगतंत्र हमारे लिए सिर्फ एक व्यवस्ता नहीं एक संस्कार है एक विचार है एक परंपरा है हमारे वेद हमें सभाओं और समित्यों के लोगतंत्री आधर सिखाते हैं महाभारत जैसे ग्रंतों में गणों और गणतंत्रों की ववस्ता का उलेक मिलता है हमने वैशाली जैसे गणतंत्रों को जी कर दिखाया है हमने भगवान बस्वेस्तवर के अनुपव मंटपा को अपना गवरो माना है तमिलनाडू में मिला नवसो इस्वी का सिलालेक आज भी हर किसी को हरान कर देता है हमारे लोग हमारा लोगतंत्र ही हमारी प्रेणा है हमारा संबीदान ही हमारा संकल्प है कि इस प्रेणा कि इस संकल्प की सबसे स्वेश्ट प्रतिनिदी अगर कोई है तो यह हमारी संसद है और यह संसद देश की जिस सम्रुद्र संस्कृति का प्रतिनिदी तो करती है उसका उद्गोश करती है यह भी रुक जाता है लेकिन जो चलता रहता है उसी का भाग्य आगे बढ़ता है बुलंद्यों को चुप और इसलिए चलते रहो चलते रहो गुलामे के बाद हमारे भारत ने बहुत कुछ खोकर अपनी नई यात्रा शुरू की थी वो यात्रा कितने ही उतार चड़ाओं से होते हुए कितनी ही चुनोतियों को पार करते हुए आज्हादी के अमर्त काल में प्रवेश कर चुकी है आज्हादी का यह अमर्त काल विरासत को सहते विये विकास के नए आयाम गरने का अमर्त काल है आजादी का यह अम्रितकाल देश को नई दिशा देने का अम्रितकाल है आजादी का यह अम्रितकाल अनंत सपनों को असंख्या कांख्या को पूरा करने का इस अम्रितकाल का आवान है इस अम्रितकाल का आवान है मुक्त मात्र भूमी को मुक्त मात्र भूमी को नवीन पान चाहिए नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए मुक्त गीत हो रहा नवीन राग चाहिए नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए और इसलिए भारत के भविश्य को उज्वल बनाने वाली इस कार्यस्थली को भी उतना ही नवीन होना चाहिए आधुनिक होना चाहिए साथियों एक समय था है जब भारत दुनिया के सबसे समर्द और वैबवशाली राष्ट्रों में गिना जाता था भारत के नगरों से लेकर महलों तक भारत के मंदिरों से लेकर मुर्तियों तक भारत का वास्तू भारत की विशेजग्यता का उद्गोश करता था शिंदू सब्यता के नगर नियोजन से लेकर मौर्य कानिन स्तब्व और स्तुपों तक चोल शासकों के बनाए भव्य मंदिरों से लेकर जलाशयों और बड़े बांधों तक भारत का कौशल विश्व भर से आने वाली यात्रियों को हैरान कर देता था लेकिन सेकड़ो साल की गुलामी ने हम से हमारे गौरव छीन लिया एक ऐसा भी समय आ गया जब हम दूसरे देशों में हुए निर्मार को देखकर मुग्द होने लग गए 21 वी सदी का नया भारत बुलंद होसले से बरा हुआ भारत अब गुलामी की उस सोच को पीछे छोड़ रहा है आज भारत प्राचीन कला के उस गवरोशाली धारा को एक बार फीर अपनी तरफ मोड रहा है और संसत की ये नई मारत इस प्रयास का जीवंत प्रतीक बनी है आज नए संसत भावन को देखकर हर भारतिय गवरों से भरा हुआ है इस भावन में दिरासद भी है वास्तु भी है इसमें कला भी है कौशल भी है इसमें संस्कृती भी है और संविधान के स्वर भी है आप देख रहे हैं कि लोग सभा का आंत्रिक हिस्सा यहां भी देखिए यहां भी देखिए राष्ट्य पच्छी मोर पर आधारी थे राजसभा का आंत्रिक हिस्सा राष्ट्य फूर कमल पर आधारी थे और संसत के प्रांगन में हमारा रास्त्य व्रुक्ष बर्गद भी है हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों की जो विवितता है इस दय भवन ने उन सब को समाहित किया है इसमें राजस्थान से लाए गए ग्रिनाईट और बल्वा पत्थर लगाए गए कि यह जो लकड़ी का काम आप देख रहे हैं न वह महराश्ट्र से आई है कि यूपी में बदोही के कार्योगरों ने इसके लिए अपने हाथ से कालिनों को बूना है एक तरह से इस भावन के कण कण में हमें एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना के दर्शन हूँ साथियों संसत के पुराने भावन में सभी के लिए अपने कार्यों को पूरा करना कितना मुश्किल हो रहा था यह हम सभी जानते हैं टेक्नोलोजी से जुड़ी समस्याएं थी बैठने की जगह से जुड़ी चुनोती थी इसलिए ही बीते देड़ दो दसकों से ये चर्चा लगातार हो रही थी कि देश को एक नए संसत भवन की आवशकता है और हमें ये भी देखना होगा कि आने वाले समय में सीटों की संख्या बढ़ेगी सांसतों की संख्या बढ़ेगी वो लोग कहां बैठते हैं और इसलिए ये समय की मांग थी कि सांसत की नई इमारत का निर्मान किया जाए और मुझे खुशी है कि भग्वे इमारत आधुनिक सुविधाओं से पूरी तरह लेश आए आप देख रहे हैं कि इस समय भी इस हॉल में सूरज का प्रकाश सीधे आ रहा है बिजली कम से कम खर्च हो हर तरब लेटेस्ट टेकनोलोजी वाले गैजेट्स हो इन सभी का इसमें पूरा ध्यान रखा गया है साथियों आज सुबह ही मैं इस संसद भवन को बनाने वाले स्रमिकों के एक समू से मिला हूँ इस संसद भवन ने करीब साथ हजार साथ हजार स्रमिकों को रोजगार देने का भी काम किया है उन्होंने इस नई इमारत के लिए अपना पसीना बाहाया है कि मुझे खुशी है कि इनके स्रम को समर्पित एक डिजिटल गैलेरी भी संसद में बनाई गई है और विश्व में साइड ये पहली बार हुआ होगा कि संसद के निर्मान में अब उनका योगदान भी अमर हो गया है साथियों कोई भी एक्सपर्ट अगर पिछले नव वर्षों का आकलन करे तो पाएगा कि ये नव साल भारत में नव निर्मान के रहे हैं गरीब कल्यान के रहे आज हमें संसद की नई इमारत के निर्मान का गर्व है तो मुझे पिछले नव साल में गरीबों के चार करोर घर बनने का भी संतोष है आज जब हम इस भव इमारत को देखकर अपना सर उंचा कर रहे हैं तो मुझे पिछले नव साल में बने ग्यारा करोड सोचालयों का भी संतोष है जिनोंने महिलाओं की गरीमा की रक्षा की उनका सर उंचा कर दिया आज जब हम इस संसत भवन में सुविधाओं की बात कर रहे हैं तो मुझे संतोष है कि पिछले नव साल में हमने गावों को जोड़ने के लिए चार लाग किलोमिटर से भी जादा सड़कों का निर्मान किया आज जब हम इस इको फ्रेंडली इमारत को देखकर खुश है तो मुझे संतोष है कि हमने पानी की एक-एक बुंद बचाने के लिए पच्चास हजार से जादा अम्रुत सरोवरों का निर्मान किया है आज जब हम इस नए संसत्भवन की लोगसभा और राजसभा को देखकर उत्सव मना रहे हैं तो मुझे संतोष है कि हमने देश में तीस हजार से जादा नए पंचायद भवन भी बनाए हैं यानि पंचायद भवन से लेकर संसत्भवन तक हमारी निष्टा एक ही है हमारी प्रेणा एक रही है कि देश का विकाश कि देश के लोगों का विकाश कि साथियों कि आपको ध्यान होगा कि पंद्रा अगस को लाल कीले से मैंने कहा था यही समय है सही समय है कि हर देश के इतिहास में कि ऐसा समय आता है कि जब देश की चेतना नए सिरे से जागरत होती है भारत में आजादी के पचीश साल पहले 47 के पहले 25 साल दियात कीजिए आजादी के पचीश साल पहले ऐसा ही समय आया था कि गांदी जी के और सयोग अंदोलन ने कि पुरे देश को कि एक विश्वास से भर दिया था कि गांदी जी ने स्वराज के संकल्प से हर भारत मासी को जोड़ दिया था कि ये वो दोर था कि जब हर भारतिय आजादी के लिए जी जान से जुड़ गया था कि इसका नतीजा हमने 1947 में भारत की आजादी के तौर पर देखा आजादी का ये अम्रित काल भी भारत के इतिहास का ऐसा ही पड़ाव है आज से पतीस साल बात भारत अपनी आजादी के सो वर्ष पूरे करेगा हमारे पास भी पचीस वर्ष का अम्रित काल खंड है इन पचीस वर्षों में हमें मिलकर भारत को विक्सित राश्ट बनाना है लक्ष बड़ा है लक्ष कठीन भी है लेकिन हर देश्वासी को आज इसके लिए जी जान से जुटनाई है नए प्रण लेने हैं नए संकल्प लेने हैं नए गती पकड़नी है और इत्याद गवा है कि हम भारतियों का विश्वास सिर्फ भारत तक ही सिमित नहीं रहता हमारी आजादी की लड़ाई ने दुनिया के बहुत सारे देशों में उस समय एक नई चेतना जागरत कर दी थी हमारी आजादी की लड़ाई से भारत तो आजाद हुआ ही साथ ही कई देश आजादी की राह पर चल पड़े भारत के विश्वास ने दूसरे देशों को दूसरे देशों के विश्वास को सहारा दिया था और इसलिए भारत जैसा विविदता से भरा देश इतनी बड़ी आबादी वाला देश इतनी सारी चुरोंतियों से लड़ने वाला देश जब एक विश्वास के साथ आगे बढ़ता है तो इससे दुनिया के अनेक देशों को प्रेणा भी मिलती है भारत की हर सफलता आने वाले दिनों में दुनिया के अलग-अलग भूभाग में अलग-अलग देशों की सफलता के रूप में प्रेणा का कारण बनने वाली है कि आजदी भारत के तेजी से गरीबी दूर करता है तो यह कई देशों को गरीबी से बाहर आने की प्रेणा भी देता है भारत का विक्सित होने का संकल्प कई और देशों का संबल बनेगा इसलिए भारत की जिम्बेदारी और बड़ी हो जाती है और साथियों सफलता की पहली शर्त सफलता की पहली शर्त सफल होने का विश्वास ही होती है यह नया संसद भावन इस विश्वास को नई बुलंदी देने वाला है यह विक्सित भारत के निर्मान में हम सभी के लिए नई प्रेणा बनेगा यह संसद भावन हर भारती के करतब्य भाव को जागरत करेगा मुझे विश्वास है इस संसद में जो जन प्रतिनीती बैठेंगे वे नई प्रेणा के साथ लोग तंद्र को नई दिशा देने का प्रयास करेंगे हमें नेशन फस्की भावना से आगे बढ़ना होगा इदम राष्ट्राय इदम नमबार हमें करतब्यपत को सर्वों परी रखना होगा करतें करतब्यम एव करतब्यम और करतब्यम न करतब्यम हमें अपने व्यहवार चे उदाहन प्रस्तुत करना होगा यद यदा चरती स्रेष्ट तत देव इत्रोजन हमें निरंतर खुद में सुधार करते रहना होगा हमें अपने नए रास्ते खुद बनाने होगे अपदीवो भवह हमें खुद को खपाना होगा तपाना होगा हमें लोग कल्यान को ही अपना जीवन मंत्र बनाना होगा लोक ही तम्मकरनियम जब सौंसत के इस नए भवन में हम अपने दाइत्वों का इमांदारी से निर्वहन करेंगे तो देश्वास्यों को भी नई प्रेणा मिलेगी साथियों दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र को यह नई संसत एक नई उर्जा और नई मजबूति प्तदान करेंगी हमारे स्थ्रमिकों ने अपने पसीने से इस संसत भवन को इतना भव्य बना दिया है अब हम सभी संसतों का दाइत्व है कि इसे अपने समर्पन से और जादा दिव्य बनाएंगे एक राष्ट के रुप में हम सभी 140 करोर भार्तियों का संकल्प ही इस नई संसत की प्राण प्रतिष्टा है यहां होने वाला हर निणए आने वाली सद्यों को सजाने संवारने वाला है यहां होने वाला हर निणए आने वाली पीडियों को ससक्त करने वाला होगा यहां होने वाला हर निणए भारत के उजव्यस बविश्य का आधार बनेगा गरीब दलीत पिछणा आदिवासी दिम्यां समाज के हर वंचित परिवार के ससक्ति करन का वंचितों को वरियता का रास्ता यहीं से गुजरता है इस नए संसत भवन की हर हीट हर दिवार इसका काण काण गरीब के कल्याण के लिए समर्पी था अगले 25 वर्थों में तो संसत के इस नए भवन में बनने वाले नए कानून भारत को विक्सित भारत बनाएंगे इस संसत में बनने वाले कानून भारत को गरीबी से बहार निकालने में मदद करेंगे इस संसन में बनने वाले कानों देश की युवाओं के लिए महिलाओं के लिए नए अवसरों का निर्मान करेंगे मुझे भी स्वास है संसत का यह नया भवन नए भारत के स्रजन का आधार बनेगा एक सम्रुद्य ससक्त और विक्सित भारत निती नयाय सत्य मर्यादा और कर्तव्य पत्पर और ससक्त होकर चलने वाला भारत मैं समस्त भारत वास्यों को नए संसत भुवन की फिर से बहुत बहुत बढ़ाई देता है धन्यवाद झास्त बखल्पस, झास्वक्थ